जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं अध्ययन केंद्र और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं lucent objective का बुक, जिसमें हमारा चल रहा है biology. आठ एक्सरसाइज तक मैंने कंप्लीट कर लिया था। नौवां एक्सरसाइज है कोशिका विज्ञान, मीन साइटोलॉजी, या इसको कोई कोई काइटोलॉजी भी पढ़ता है। तो पढ़ो कुछ भी पर एग्जाम में अगर प्रश्न ये आ जाए कि कोशिका विज्ञान को क्या कहते हैं, तो उसको आप काइटोलॉजी या साइटोलॉजी उस पर टिक करके सही है, बस टिक मार के आ जाना। अभी पहला प्रश्न है हमारा, सेल नाम किस जीव वैज्ञानिक के द्वारा दिया गया सर्वप्रथम? तो वह है रॉबर्ट हुक, रॉबर्ट हुक के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि सेल के खोजकर्ता ही यही है रॉबर्ट हुक, तो नाम भी यही दिया है। कौन सी रचना जंतु कोशिका को वनस्पति कोशिका से अलग करती है? जंतु कोशिका और वनस्पति कोशिका को अलग करती है, तो यहाँ पे सेंट्रियोल दिया गया, सेंट्रियोल के कारण। हालांकि बहुत सारे रीजन है, जैसे कि सेल वॉल है, सेल वॉल भी जो है जंतु कोशिका में नहीं होता, वनस्पति कोशिका में होता है। और यहाँ पे एक सेंट्रियोल दिया है, तो ये भी अंतर उत्पन्न करता है। कोशिका में राइबोसोम की अनुपस्थिति में कौन सा कार्य संपादित नहीं होगा? तो प्रोटीन संश्लेषण नहीं होगा। अगर कोशिका में राइबोसोम नहीं होगा तो प्रोटीन संश्लेषण नहीं होता है। प्रोटीन संश्लेषण के लिए राइबोसोम अनिवार्य है। यदि माइटोकॉन्ड्रिया काम करना बंद कर दे तो कोशिका में कौन सा कार्य नहीं होगा? माइटोकॉन्ड्रिया करता है भोजन का ऑक्सीकरण, भोजन का ऑक्सीकरण। अभी lucent सब्जेक्टिव में भी हमने सेल पढ़ रखा है, तो उसमें काफ़ी डिटेल्स ये सब बताया गया है। अभी याद रखना है कि राइबोसोम प्रोटीन संश्लेषण में हेल्प करता है, माइटोकॉन्ड्रिया भोजन का ऑक्सीकरण में हेल्प करता है। पांचवा प्रश्न है, कोशिका का ऊर्जा गृह मीन्स पावर हाउस किसे कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को, माइटोकॉन्ड्रिया को जो हमको भोजन का ऑक्सीकरण करता है। निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़ा कोशिकांग है? सबसे बड़ा कोशिकांग है प्लास्टिड, प्लास्टिड सबसे बड़ा कोशिकांग है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ सही है। कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होगा? अभी पढ़े थे, राइबोसोम में होता है, राइबोसोम। ऑप्शन नंबर बी। पादप कोशिकाओं की सबसे बाहरी आवरण क्या कहलाती है? तो पादप कोशिका में ही ये होता है, कोशिका झिल्ली जिसे कहते हैं, मीन्स सेलवाल जिसे कहते हैं, कोशिका भित्ति। ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही होगा, कोशिका भित्ति। ओके, सेलवाल ये ओनली पादप कोशिका में होता है, जो कठोर आवरण प्रदान करता है प्लांट को। आगे हमारा कोशिका को एक निश्चित रूप प्रदान करता है कौन? कोशिका भित्ति। कोशिका को निश्चित रूप कौन प्रदान करेगा? कोशिका भित्ति। ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही है। कोशिका द्रव्य में उपस्थित महीन शाखित झिल्लीदार और अनियमित नलिकाओं का घना जाल क्या कहलाता है? इसे हम कहते हैं अंतःप्रायद्रव्यी जालिका, अंतःप्रायद्रव्यी जालिका। ऑप्शन नंबर डी। प्रोटीन निर्माण का सक्रिय स्थल है, प्रोटीन निर्माण का सक्रिय स्थल क्या है? राइबोसोम। जब भी प्रोटीन का जिक्र आ जाए ना, प्रोटीन राइबोसोम पे टिक करना, प्रोटीन राइबोसोम सेल में टिक करोगे सही रहेगा हमेशा। कौन सी कोशिकांग केवल पादप कोशिका में पाई जाती है? तो सेल वॉल।
सेल वॉल क्या होता है? सेल वॉल कोशिका भित्ति मीन्स वो पादप कोशिका में ओनली पाया जाता है। हालांकि रिक्तिकाएं, रिक्तिकाएं भी ओनली पादप कोशिका में ही होता है और लवक भी। आंसर आपका डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी सही है। मीन्स पादप कोशिका में कोशिका भित्ति, लवक और रिक्तिकाएं सब पाई जाती है। कोशिकीय श्वसन का सक्रिय स्थल है, मीन्स कोशिका स्तर का जो श्वसन के लिए है वो है mitochondria, mitochondria, option number B. अवर्णी लवक मीन्स ल्यूकोप्लास्ट मुख्यतः पाए जाते हैं, ये पाया जाता है जड़ों की कोशिकाओं में, जड़ों की कोशिकाओं में ल्यूकोप्लास्ट पाया जाता है। फूलों और बीजों को विभिन्न प्रकार के आकर्षक रंग कौन प्रदान करता है? Chromoplast, chromoplast, option number B यहाँ सही है। क्रोमोप्लास्ट फूलों और बीजों को डिफरेंट कलर प्रोवाइड करवाता है। पत्तियों को हरा रंग प्रदान कौन करता है? पत्तियों को हरा रंग chloroplast, chloroplast, option number B. कोशिका की आत्महत्या की थैली कहलाती है, कोशिका की आत्महत्या की थैली लाइबोसोम, लाइबोसोम, ये राइबो नहीं है, लाइबोसोम है, सॉरी लाइसोसोम, वही तो मैं सोच रहा था ये लाइबोसोम क्या हुआ, लाइसोसोम, ठीक ना। राइबोसोम प्रोटीन करता है, इसको थोड़ा याद रखना। और आत्महत्या की थैली कौन है? लाइसोसोम, बहुत इंपॉर्टेंट है, आता भी होगा। हालांकि लाइसोसोम में पाया जाने वाला वह एंजाइम जिनमें जीव द्रव्य को घुला देने या नष्ट कर देने की क्षमता होती है वो क्या कहलाता है? Hydrolytic enzyme, hydrolytic enzyme, option number D. अस्सी प्रतिशत से अधिक कोशिका में पाया जाने वाला पदार्थ, मीन्स कोशिका में सबसे अधिक कौन सा पदार्थ होता है? वाटर, जल, अस्सी प्रतिशत से अधिक होता है। निम्नलिखित में से कौन सा कोशिका अंगक मुख्य रूप से पाचक एंजाइमों के संग्रह की तरह कार्य करता है? Lysosome, lysosome, option number D. किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु, पशु कोशिका में अंतर होता है? कोशिका भित्ति, सेल वॉल के कारण डिफरेंस होता है, क्योंकि जंतु कोशिका में सेल वॉल नहीं होता। ग्लोजिकाय का प्रमुख कार्य क्या है? ग्लोजिकाय का प्रमुख कार्य स्रावी, स्रावी, अंतःस्रावी, ऑप्शन नंबर डी। कोशिका का रसोई घर किसे कहा जाता है? मीन्स किचन सेल का किसे कहा जाता है? क्लोरोप्लास्ट का, क्लोरोप्लास्ट, ऑप्शन नंबर डी। निम्नलिखित में से कौन सा कार्य चिकने अंतः प्रायद्रव्यीय जलिका में संपन्न नहीं होता है? तो प्रोटीन का संश्लेषण राइबोसोम में होता है, जबकि अंतःप्रायद्रव्यीय जलिका में द्रव्यों का अभिगमन, लिपिड का संश्लेषण और स्टेरॉइड हार्मोन का संश्लेषण, ये सब कहाँ पे होता है? अंतःप्रायद्रव्यीय जलिका। माइटोकॉन्ड्रिया का खोज किनके द्वारा किया गया था? माइटोकॉन्ड्रिया की खोज है Altman, Altman, option number A यहाँ सही है।
कौन सा अंगक प्रायः जंतु कोशिका में उपस्थित नहीं होता? कौन सा अंगक जंतु कोशिका में नहीं होता? तो सेलवाल तो नहीं होता, साथ ही लवक भी नहीं होता। लवक अभी पढ़े थे ना, ऊपर एक प्रश्न था तो उसमें लवक भी था, ठीक है ना, तो लवक यहाँ पे आंसर हो जाएगा। लाइसोसोम कार्य करते हैं, लाइसोसोम कार्य करता है अंतःकोशिकीय पाचन में, लाइसोसोम अंतःकोशिकीय पाचन में। कोशिका भित्ति होती है, मीन सेल वॉल कैसा होता है? तो आंसर क्या बन जाएगा आपका? परागम्य। सेल वॉल कैसा होता है? परागम्य होता है। ये प्लांट में होता है, इसको याद ही रख लेना, कभी भूलना ही नहीं। माइटोकॉन्ड्रिया का भीतरी वलन कहलाता है, माइटोकॉन्ड्रिया का भीतरी वलन क्या कहलाता है? Cristae, cristae. Option number A. Mitochondria किसमें अनुपस्थित होता है? माइटोकॉन्ड्रिया किसमें नहीं होता है? तो जीवाणु में, जीवाणु में, बैक्टीरिया में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता, जबकि कवक, हरे शैवाल, ईस्ट इस सब में होता है। जीव द्रव्य प्रोटोप्लाज्म शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? जीव द्रव्य शब्द का प्रयोग सबसे पहले किनके द्वारा किया गया था? पुरकिंजे के द्वारा। पुरकिंजे बहुत इंपॉर्टेंट है ये। जीव द्रव्य का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? पुरकिंजे ने किया था। सेल के अंदर जो भरा हुआ लिक्विड होता है ना, उसको कहा जाता है जीव द्रव्य। जीव द्रव्य जीवन का भौतिक आधार है, यह किसका कथन है? जीव द्रव्य भौतिक जीवन का आधार है, यह कहा गया था हॉक्सले के द्वारा। हॉक्सले, हॉक्सले, हॉक्सले और पुरकिंजे का नहीं भूलना। पुरकिंजे जीव द्रव्य का नामकरण किया था और ये भौतिक आधार बताया था हॉक्सले ने। डीएनए के द्वि हेलिक्स प्रारूप को पहली बार किसने प्रस्तावित किया था? यह प्रस्तावित किया गया था वाटसन और क्रिक के द्वारा। डीएनए जो द्वि स्टेप का होता है वो किसने कहा था? वाटसन और क्रिक ने। न्यूक्लियस की खोज सबसे पहले किसने की थी? न्यूक्लियस की खोज सबसे पहले ब्राउन ने किया था। ब्राउन, ब्राउन। वैसे याद करो कि न्यूक्लियस का कलर ब्राउन होता है, मीन्स न्यूक्लियस का खोज करता कौन है? ब्राउन। कलर ब्राउन नहीं होता, ठीक ना, वैसे मैं बोला ब्राउन। कोशिका की क्रियात्मक गतिविधियां नियंत्रित होती है, कोशिका की क्रियात्मक गतिविधियां नियंत्रित होती है केंद्रक में, न्यूक्लियस में होती है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही है। इसका खोजकर्ता कौन था? ब्राउन। गुणसूत्र शब्द प्रदान किया है, क्रोमोसोम ये जो शब्द है गुणसूत्र, ये किनके द्वारा दिया गया? वाल्डेयर के द्वारा। वाल्डेयर। अंतःप्रायजालक की खोज किसने की? अंतःप्रायजालक का खोज पोर्टर ने किया, Porter. Option number B. Electron सूक्ष्मदर्शी के खोजकर्ता कौन है? इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी के खोजकर्ता नॉल तथा रस्का, नॉल तथा रस्का, नॉल तथा रस्का, इंपोर्टेंट है। इलेक्ट्रॉनिक सूक्ष्मदर्शी नॉल तथा रस्का। दूरबीन के खोजकर्ता गैलीलियो है। वास्तविक केंद्रक किसमें अनुपस्थित होता है? वास्तविक केंद्रक जीवाणु में अनुपस्थित होता है, मीन्स नहीं होता उसमें, ठीक है ना, केंद्रक नहीं होता। साथ ही हमारा जो रेड ब्लड सेल है ना, आरबीसी, उसमें भी केंद्रक नहीं होता है, डब्ल्यूबीसी में होता है। सर्वाधिक संख्या टू एन में गुणसूत्र पाए जाते हैं। सर्वाधिक संख्या में गुणसूत्र किसमें पाया जाता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो सबसे अधिक किसमें होता है? ऑफियोग्लोसस में। ऑफियोग्लोसस में सबसे अधिक गुणसूत्र पाया जाता है। आदमी में कितना होता है? फोर्टी सिक्स या तेईस जोड़ा, तेईस जोड़ा। टू एन में लिखा है ना, मतलब two N, two multiply N का वैल्यू ट्वेंटी थ्री ऐसे पाया जाता है। छियालीस होता है, जिसी में X Y means male female का जो होता है वो सब तो हम पढ़ चुके हैं सारा, इसलिए मैं जिक्र नहीं कर रहा यहाँ पे। कोशिका का जीवित अंश जीवद्रव्य कहलाता है, यह किससे बना हुआ होता है? कोशिका का जीवित अंश जीवद्रव्य कहलाता है, यह किससे बना होता है? यह बना होता है कोशिका द्रव्य, केंद्रक द्रव्य और अन्य कोशिकांग से। ऑप्शन नंबर डी। कोशिकीय व आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? कोशिकीय व आणविक जीव विज्ञान केंद्र ये स्थित है हैदराबाद में। हैदराबाद, ऑप्शन नंबर डी सही है। निम्नलिखित में से सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? निम्नलिखित में से सबसे छोटी कोशिका किसकी होती है? ये होता है mycoplasma, mycoplasma, option number A. कोशिका के बारे में सबसे बड़ा कौन सा होता है? तो ऑस्ट्रिच का अंडा होता है। कोशिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो एक कथन यहाँ पे गलत होगा, तो ये कथन गलत है, ठीक ना, कि सभी देह ऊतकों में एक ही प्रकार की कोशिका होते हैं, ऐसा नहीं, अलग अलग होते हैं, तो ये गलत है। जैसे कि हमारे शरीर में देख लो ना कि आरबीसी और डब्ल्यूबीसी, डब्ल्यूबीसी में केंद्रक होता है, आरबीसी में नहीं होता है, तो अलग अलग है, तो ये गलत है। सही क्या सब है? कोशिकाओं के आकार और अमाप विशिष्ट कार्य से संबंधित होते हैं। कुछ कोशिकाओं के बदलते आकार होते हैं, बिल्कुल जिसमें सेल वॉल नहीं होगा उसका चेंज होगा तो शेप। जंतु कोशिका में सेल का आकार चेंज होते रहता है। प्रत्येक कोशिका के निष्पादन में अपनी क्षमता होती है, सबका जो सेल होता है उसका अलग अलग अपना क्षमता होता है। तो यहाँ पे तीनों कथन सही है, एक कथन गलत था, तो ये हमारा आंसर है ऑप्शन नंबर डी। आगे प्रश्न नंबर, निम्नलिखित कोशिका अंगों में कौन सा एक अर्धपरागम्य है? इसमें से कौन सा एक अर्धपरागम्य है? तो कोशिका झिल्ली, कोशिका झिल्ली, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित पोषकों में से कौन सा एक पौधे की कोशिका भित्ति का एक संरचनात्मक घटक है? संरचनात्मक घटक होगा कैल्शियम, कैल्शियम इंपॉर्टेंट है, फिर से रिपीट कर लो। निम्नलिखित पोषकों में से कौन सा एक पौधे की कोशिका भित्ति का एक संरचनात्मक घटक है? कैल्शियम। न्यूक्लियस के बाहर डीएनए कहाँ मिलता है? न्यूक्लियस के बाहर डीएनए माइटोकॉन्ड्रिया में मिलेगा, माइटोकॉन्ड्रिया। आगे निम्नलिखित में से किस कोशिका अंगक से लाइसोसोम बनता है? लाइसोसोम बनता है ग्लोजिकाई से, ग्लोजिकाई, ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन सा वह कोशिकांग है जो प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं पाया जाता है? प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं पाया जाता माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया प्रोकैरियोटिक में नहीं पाया जाता, यूकैरियोटिक में पाया जाता है।
एक इमारत की ईंट जीवों में डैश के समान है तो कोशिका के समान है, ये तो स्टार्टिंग का ही प्रश्न होना चाहिए था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे सही है। तो टोटल पचास प्रश्न थे, मैंने कंप्लीट कर लिया। आगे जो एक्सरसाइज है वो है इकोलॉजी, मीन्स पारिस्थितिकी, उसको हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। देखो सेशन अच्छा लग रहा हो तो लाइक और शेयर जितना हो सके करो ताकि अधिक लोगों तक पहुंच पाए। जिस वीडियो पे आप लोग कम सपोर्ट करते हो, नहीं देख रहे हो, तो मुझे लगता है कि वो आप लोग नहीं देखते हो, इंपॉर्टेंट नहीं है, तो मैं उसको छोड़ देता हूँ। तो आप पे डिपेंड करता है कि मैं कौन सा वीडियो लेके आऊँ। तो चलो मैं वीडियो को एंड करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।